Hello everyone, welcome back to my channel English with Mamta Keshari. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक बधाइयाँ देती हूँ और आज का यह वीडियो आप लोगों के लिए ख़ास होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको एक ऐसे शख्सियत से मिलवाने वाली हूँ जिन्होंने तमाम संघर्षों के बावजूद अपने गांव में रह कर के इन्होंने तैयारी की और एक अच्छा मुकाम हासिल किया और TGT Hindi विषय से एक जनरल रैंक से चयनित होकर और आज मेरे ही साथ मेरे विद्यालय में इन्होंने नियुक्ति प्राप्त की। तो चलिए मिलवाते हैं आपसे। स्वागत है मैम आपका हमारे चैनल पे। सबसे पहले मैम आप अपना परिचय दीजिए।
मैं अनीता कुशवाहा, राष्ट्रीय इंटरमीडिएट कॉलेज बाली निचलौल महाराजगंज में एज अ हिंदी टीजीटी के पद पर चयनित हूँ। मैंने BA BEd double MA Hindi और समाजशास्त्र से, साथ में एनआईओएस से डीएलएड भी किया है और मैम के साथ मैम के ही कॉलेज में कार्यरत हूँ।
मैम आप ये बताएं कि आपको तैयारी के लिए प्रेरणा कहाँ से मिली और आपने तैयारी के दौरान किन किन चुनौतियों का सामना किया और किस तरह से आपने सिलेक्शन प्राप्त किया, आप ये बताइए मैम।
मैम, मैं इससे पहले 2013 में अनुदेशक की भर्ती आई थी, तो मैं कला अनुदेशक के रूप में पूर्व माध्यमिक विद्यालय गिरहिया निचलौल में ही कार्यरत थी। बहुत सारे संघर्ष थे, चूँकि वो संविदा की नौकरी थी और उसका मानदेय भी बहुत अल्प था, सात हज़ार था। वेल एजुकेटेड होते हुए भी ये चीज़ बहुत मायने रखती है। हमेशा मन में बना रहता था कि हम कब अच्छे पोस्ट पे पहुँचेंगे। फिर ये 2021 वाली वैकेंसी जो है वो हमारी पहली वैकेंसी थी, क्योंकि 2016, 2014, 15, 15, 16 दो वर्षीय दूरस्थ विधि से राजर्षि टंडन ओपन यूनिवर्सिटी से मैंने बीएड किया अनुदेशक रहते हुए। तो अनुदेशक के दौरान बहुत सारे संघर्ष मुझे करने पड़े और मुझे मन में हमेशा लगा रहता था कि मुझे आगे बढ़ना है। फिर पढ़ते पढ़ाते पठन पाठन के साथ मैंने तैयारी की और घर पे ही रहते हुए मैंने ये मुकाम हासिल किया। आपको बता दें, बहुत प्राउड फील होता है कि मैं बालक वर्ग में तीन सौ चौबीसवें रैंक पे जनरल में सिलेक्शन ली हूँ।
धन्यवाद मैम। अब मैम आप आ, हमारे दर्शकों को ये बताएं कि अगर कोई एस्पिरेंट जो है जो हिंदी विषय से टीजीटी की तैयारी करना चाहता है तो वो किन पुस्तकों को पढ़े कि पहले ही बार में उसका सिलेक्शन हो जाए। Ma'am please.
पुस्तक बहुत मायने रखते हैं किसी भी कंपटीशन को बीट करने के लिए। और जहाँ तक हिंदी की बात है तो इस समय चयन बोर्ड का आपने पेपर देखा होगा 2021 वाली, एकदम पैटर्न यूजीसी का बना दिया है, बहुत टफ पैटर्न हो गया है। तो मैंने स्वाध्याय किया और कोचिंग भी लिया था, एस एल वर्मा सर का निरंतर कोचिंग है, ऑनलाइन कोचिंग भी लिया था। विशेष तौर पे मैं जिन सेलेक्टेड बुकों को पढ़ी थी उनको मैं बता रही हूँ। हिंदी साहित्य का इतिहास जो शुक्ल जी का बहुत ही विख्यात पुस्तक है, यहीं से टीजीटी की पढ़ाई स्टार्ट करें। और हिंदी साहित्य एवं संवेदना का विकास जो रामस्वरूप चतुर्वेदी जी का है वो भी आ, मैं पढ़ी थी। आधुनिक हिंदी साहित्य का इतिहास बच्चन सिंह का, फिर दूसरा हिंदी साहित्य का इतिहास बच्चन सिंह का। और काव्यशास्त्र के लिए भारतीय एवं पाश्चात्य काव्यशास्त्र योगेंद्र प्रताप सिंह का पढ़ी थी। साथ ही हिंदी व्याकरण के लिए मैंने वासुदेव नंदन अग्रवाल की बुक पढ़ी थी और हरदेव बाहरी जी की, साथ में पृथ्वीनाथ पांडे की भी बुक पढ़ी थी। संस्कृत व्याकरण के लिए जो हमारे इंटरमीडिएट में संस्कृत की व्याकरण की बुक है वो काफ़ी है। साथ साथ आप शिल्पी का टीजीटी और पीजीटी का जो सॉल्व पेपर है उसको रेगुलर आप सॉल्व करते रहें।
धन्यवाद मैम। मैम आप ये बताइए कि आपने अपनी तैयारी के दौरान क्या खास स्ट्रेटजी अपनाई थी जिससे आपको लाभ मिला है, ताकि और भी एस्पिरेंट जो भी तैयारी कर रहे हैं वो भी इस ट्रिक को अपना करके और वो भी पहली बार में सिलेक्शन ले सके और वो भी लाभान्वित हो सके। मैम
मैंने जिन जिन बुकों का अभी जिक्र किया है ऊपर, उन बुकों को मैं तीन बार पढ़ी थी। एक बार मैंने पेंसिल से पढ़ा था, फिर मार्कर से, फिर रेड कलम से उसको हाईलाइट करके, और सेल्फ जो नोट्स होता है वो बहुत सारे बच्चे कंफ्यूजन में रहते हैं, इस दोस्त से उस दोस्त से या फिर यहाँ कोचिंग संस्थानों से नोट्स इकट्ठा करते रहते हैं। मैं अपना एक्सपीरियंस बता रही हूँ कि मैंने खुद के नोट्स बनाए थे, वो बहुत मायने रखते हैं। और जो चीज़ जैसे हिंदी टीजीटी में छः पार्ट हैं तो छः पार्ट को आप रेगुलर लेके चलिए, छः से सात घंटे रेगुलर पढ़िए सुबह शाम। सारे पार्ट को, कोई भी पार्ट हमारा अछूता ना रहे, सबको स्पष्ट करते हुए चलिए। और मैंने चार्ट पेपर तैयार किए थे, चूँकि हिंदी टीजीटी में बहुत सारे विधाएँ भी हैं, लघु विधाएँ हैं, तो मैंने उनके चार्ट पेपर जैसे उपन्यास के चार्ट पेपर तैयार किए। जहाँ मैं खाना बनाती थी वहाँ चार्ट पेपर ऊपर लगा रखती थी, एक चार्ट पेपर कवर हो जाते तो दूसरा उसको निकाल के, ऐसे ही सारी विधाएँ मैं तैयार की थी। जो चीज़ ना याद हो उसको रफ वे रेगुलर अभ्यास से रटा जा सकता है, पढ़ा जा सकता है।
मैम ये बताया कि जो एस्पिरेंट्स हिंदी विषय की तैयारी करना चाहते हैं या जो भी कोई भी सब्जेक्ट हो, हिंद टीजीटी की तैयारी के लिए कोचिंग कितना मायने रखता है, क्या कोचिंग ज़रूरी है, ये आप एस्पिरेंट्स को बताएँ।
जहाँ तक कोचिंग संस्थान की बात है तो कोचिंग संस्थान सिलेक्शन नहीं दे सकता है। आपका स्वाध्याय भी बहुत ज़रूरी है। वो एक मार्गदर्शक हैं, टीचर आपको गाइड करते हैं, एक घंटे, डेढ़ घंटे, दो घंटे के क्लास देंगे, बाकी आपको दस घंटे, आठ घंटे खुद से पढ़ने होंगे। एक मार्गदर्शक का काम ही कोचिंग संस्थान कर पाते हैं, बाकी आपको खुद से पढ़ना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा।
धन्यवाद मैम। मैम ये बताइए कि अगर कोई आ, कोई भी एस्पिरेंट जो सिलेक्शन लेना चाहता है, कम से कम प्रतिदिन कितने भी आ, कितने घंटे पढ़ाई करे कि वो सिलेक्शन ले सकें? क्योंकि बहुत सारे एस्पिरेंट्स हैं जो जॉब भी करते हैं, काफ़ी बिजी रहते हैं, तो उनके लिए टाइम निकालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो कम से कम कितने घंटे पढ़े कि हम फर्स्ट attempt में सिलेक्शन ले सकें मैम, ये बताइए।
जी, चूँकि मैं अनुदेशक के पद पे कार्यरत थी 2013 से ही और मैं उस पद पे रहते हुए ये मुकाम हासिल की हूँ, तो आप रेगुलर छः से सात घंटे अगर टीजीटी सिलेबस के अनुसार पढ़ाई करते हैं रेगुलर, जिस प्रकार से हमारा खाना नहाना सब कुछ दैनिक क्रियाकलाप ज़रूरी है, उसी प्रकार से अगर एक पार्ट बना लें कि हमको पढ़ना भी ज़रूरी है तो सिलेक्शन छः से सात घंटे में भी मिल सकता है।
मैम आप उन महिला एस्पिरेंट्स के लिए क्या कहना चाहेंगी जो कि मैरिड हैं और जो कि जिनके बच्चे भी हैं, वो भी उनके अंदर भी एक ललक है कि एक जॉब सरकारी नौकरी प्राप्त करें, पर वे टाइम नहीं निकाल पाती है। काफ़ी सारी महिला व्यूअर्स हैं जो हमारे चैनल पे कमेंट करती हैं कि मैम मैं पढ़ना तो चाहती हूँ लेकिन काम का इतना प्रेशर होता है कि टाइम नहीं निकाल पाती और कहीं ना कहीं उससे दबाव महसूस करती हैं। तो आप उन महिला एस्पिरेंट्स के लिए क्या कहना चाहेंगी मैम?
मैम इसके लिए तो आप ही बहुत महत्वपूर्ण हैं, आपसे बड़ा एग्जाम्पल कोई नहीं हो सकता है। आप दो बच्चे की माँ हैं, साथ में आप भी टीचिंग करती रही हैं प्राइवेट संस्थान में, तो अगर मन हो, दृढ़ इच्छा शक्ति हो कुछ कर गुजरने की, कुछ करने की, अपने लाइफ को आगे ले जाने की, तो मुझे लगता है कि मैरिड होना या फिर बच्चे होना ये बहुत मायने नहीं रखता है। आपकी दृढ़ इच्छा शक्ति होनी चाहिए, लगन होना चाहिए, आपका लक्ष्य आपके सामने होना चाहिए। अगर लक्ष्य सामने है तो कोई भी परिस्थिति आपको रोक नहीं सकती आपका मंजिल तय करने में।
धन्यवाद मैम। मैम ये बताइए कि आपका रैंक क्या था और एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के बाद रैंक का कितना महत्व होता है? अगर हम चाहते हैं कि अपने ही क्षेत्र में अच्छा कॉलेज जो हमें हमारा मनपसंद है उसे प्राप्त करने के लिए रैंक कितना मायने रखता है मैम?
मैम जहाँ तक मेरा अनुभव है, अगर आप मन पसंदीदा कॉलेज चाहते हैं, अपने घर परिवार में रहते हुए अपने शहर अपने गांव में सिलेक्शन चाहते हैं, तो रैंक बहुत मायने रखता है। मेरा 324 रैंक था जनरल कैटेगरी में। हम इसी कॉलेज से, राष्ट्रीय इंटरमीडिएट कॉलेज बाली से ही इंटरमीडिएट हैं, हाई स्कूल और इंटरमीडिएट। तो अगर आपका रैंक जो है वो अच्छा रहेगा तो आप मन पसंदीदा और अपने घर परिवार, अपने आस पड़ोस में ही, शहर में, कस्बे में, गांव में सिलेक्शन पा सकते हैं।
मैम ये बताया, चूँकि आपने राजर्षि टंडन से बीएड किया है तो काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स हैं जिनको एक कन्फ्यूज़न रहता है, क्या यह मान्य है बीएड? अगर हम टीजीटी का एग्ज़ाम देना चाहते हैं और हमने राजर्षि टंडन से बीएड किया है तो क्या यह मान्य है कि नहीं?
जी मैम, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन रहा आपका। मैं इस चैनल के माध्यम से, आपके माध्यम से उन सभी परीक्षार्थियों को ये संदेश देना चाहती हूँ कि बहुत सारा कन्फ्यूज़न रहता है कि क्या ओपन यूनिवर्सिटी राजर्षि टंडन से बीएड मान्य है कि नहीं है। और राजर्षि टंडन से दो प्रकार के बीएड होते हैं, एक जनरल बीएड, सामान्य बीएड और दूसरा विशिष्ट यानी कि स्पेशल बीएड। मैं इस चैनल के माध्यम से सबको बताना चाहती हूँ कि मैं स्पेशल बीएड हूँ, विशिष्ट बीएड हूँ। जो मूक बधिर बच्चे होते हैं उस ट्रेड से मैंने बीएड किया है दो वर्षीय। दोनों बीएड एक समान है, सामान्य की तरह है। ये कन्फ्यूज़न सब लोग दूर कर दें, मैं उसके लिए खुद ही प्रूफ के रूप में तैयार हूँ और क्या नाम है कि दो सालों से कार्यरत हूँ।
मैम ये बताएँ कि चूँकि आप अब एक इंटर कॉलेज की टीचर बन चुकी है तो कैसा महसूस होता है आपको, क्या फीलिंग्स हैं और आपके जीवन में क्या-क्या बदलाव आए, थोड़ा दर्शकों को बताएँ।
मैम, सिलेक्शन के बाद तो ऐसा लगता है कि जैसे एक नया जीवन ही मिल गया हो। सिलेक्शन के बाद विचारधाराएँ हर चीज़ बदल जाती है। जहाँ तक घर परिवार की, समाज की बात की जाए तो बहुत सारी खुशियाँ हमारे घर में, हमारे पास पड़ोस गांव में आई है। मैं अपने क्षेत्र की, अपने गांव की दस पाँच गांव में मेरा पहला मतलब कि माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड से यह सिलेक्शन रहा है बालिका वर्ग में। काफ़ी गर्व महसूस करते हैं, घर का भी रहन सहन हर चीज़ बदल गया है। लोगों का दृष्टिकोण, जो लोग अपने बच्चियों को बाहर नहीं भेजना चाहते थे या फिर आ, उनका एजुकेशन रोकना चाहते थे, वो भी अब प्रेरणा ले रहे हैं कि ये गांव में रह के सिलेक्शन ले सकती है तो हमारे बच्चे भी ले सकते हैं। काफ़ी अच्छा महसूस हो रहा है मैम।
ओके मैम, अंत में आप ये बता, हमारे दर्शकों से क्या कहना चाहेंगी ताकि उनको भी एक मोटिवेशन मिले और कहीं ना कहीं उनके अंदर जो इच्छा दबी हुई है वे उजागर हो और वे भी मेहनत करने के लिए उसी लगन के साथ तत्पर हो। मैम
देखिए, सफलता एक दिन में नहीं, लेकिन एक दिन ज़रूर मिलती है। दृढ़ इच्छा शक्ति, स्वाध्याय, अपने गुरु के सानिध्य में निरंतर प्रयास करते रहें तो अपने मुकाम को किसी भी परिस्थिति में प्राप्त किया जा सकता है। बहुत बहुत धन्यवाद मैम।
तो देखा दोस्तों आपने मैम ने कैसे संघर्ष करते हुए एक अनुदेशक रहते हुए उन्होंने इंटर कॉलेज में उन्होंने नौकरी प्राप्त की और काफ़ी अच्छा महसूस होता है। हम दोनों का सिलेक्शन, हम दोनों की ज्वाइनिंग से, सेम ईयर में, सेम डेट में हुई है। तो आप भी, मुझे उम्मीद है कि आपको कहीं ना कहीं इससे मोटिवेशन ज़रूर मिला होगा जिससे कि आप अपनी तैयारी को धार दे सकते हैं। तो भले ही अभी एग्ज़ाम डेट डिक्लेयर नहीं हुआ है, लेकिन वैकेंसी तो हमेशा आनी ही है। ओके, हमेशा वैकेंसी आती रहेगी। आप अपना प्रयास जो है वो कभी ना छोड़ें, आप निरंतर प्रयास में लगे रहें और एक ना एक दिन ऐसा ज़रूर आएगा जब आपको भी यह सिलेक्शन प्राप्त होगा और जो खुशी आज हम महसूस कर रहे हैं, उम्मीद है आप भी वही खुशी महसूस करेंगे। तो मेरे इस वीडियो को बनाने का मेरा मकसद यही है कि आप लोगों को एक मोटिवेशन प्राप्त हो और उत्साह प्राप्त हो और आप भी अपना सिलेक्शन, अपनी तैयारी को धार दें और अपना सिलेक्शन ले सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी सकारात्मक विचार के साथ, और वीडियो को देखने के लिए थैंक्स, धन्यवाद।